सुनी टीवी के सीरिल क्यों थे दिल छोड़ाय में हम बहुत सी एंट्रीज देख सीर्स देख चुके हैं अब शो में एक नई एंट्री तो नहीं बलकि पुरानी एंट्री ही होने जा रही हैं शो में एक बार फिर से नज़राएंगे अक्टर गोरव शर्मा जिन्नोंने की शो में फारुख अंसारी की भूमी का निभाई थी ये 1947 वाले ट्रैक में आये थे जिसमें की इन्नोंने एक नेगटिव रोल किया था ये अमरित्स से शादी करना चाहते थे और इन्नोंने सभी पॉजिटिव क्रैक्टर्स को खुब परिशान किया उस समय दिखाया जाता है कि इनकी कोठी बम के दमागों से तबाह हो जाती है और सभी में ऐसा ही माना था कि फारुक अंसारी भी इसी कोठी में ही जल गए प्रेंतों फारुक अंसारी अलाइव रहे और वो एक बार फिर से सो में एंट्री के लिए तयार है वो एक बार फिर से अमधीर और वश्मय को परिशान करते नज़राएंगे गोर्व शर्मा एक जाने माने एक्टर है जो किस से पहले नादानिया दिया और बातिहम और शादी मुबारक जैसे सीरियल्स में नज़रा चुके हैं गोर्व शर्मा यानके फारुक अंसारी शो में इस बार सिर्फ एक कैमे रोल ही कर सकते हैं ये शायद ही लंबे समय के लिए नज़राएं क्योंकि इनको श्टापर्स के नए सिर्ल के लिए लीड रोल के लिए चुना है जो कि महिश पंडे का शो होगा हाल ही में शो से कुनाल जैसिंग की एक्सिट हुई है जिससे की फैन्स थोड़े से अपसेट हैं हलांकि शो में गुर्दीप पुंज और दो चाइल्ड स्टार्स की भी एंट्री हुई है गुर्दीप पुंज भी शो में एक नेगटिव रोल ही नी भा रही है अब देखना यह होगा कि फारुक अनसारी एक बार फिर से वर्ष में और अमधीर की जिन्दकी में आकर क्या नाय बवाल खड़ा करते हैं आप गुर्दीप शिर्मा की एंट्री को लेकर एक्साइटिड है या फिर नहीं हमें बताईए नीचे कमेर्ट सेक्सेन में इस वीडियो को लाइक किये जोड़ चैनल को सिब्सक्राब किये जीए